सो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत हमारे Tech Boy Umesh YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, अगर आप लोग यहाँ पर phonepe में upi pin set करो और आपके साथ भी यही प्रॉब्लम हो रहा है, यहाँ पर unable to set upi pin लिख के आ रहा है, तो इस प्रॉब्लम को अगर आप फिक्स करना चाहते हो तो कैसे फिक्स करोगे आज के इस video में बताऊंगा और इसको मैंने कैसे सही किया है सब कुछ आपको आज के इस video में बताने वाला हूं। तो बस आप इस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपने फ़ोन का जो phonepe ऐप है इसको ओपन करना है। ऐप ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले प्रोफाइल पे अपने क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दिख जाएंगे जो भी बैंक्स आपके लिंक होंगे यहाँ पर वो आपको देखने के लिए मिल जाएंगे और अगर नहीं लिंक है तो आपको ऐड बैंक अकाउंट पे क्लिक करना होगा, ठीक है। तो अभी जैसे मेरे केस में यहाँ पर बैंक पहले से ही लगा हुआ है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर अनलिंक बैंक पे क्लिक कर देता हूँ इस तरीके से और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ऐड बैंक अकाउंट पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना बैंक सिलेक्ट करना, अपने बैंक का नाम। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो मोबाइल नंबर है वो यहाँ पर देखा जाएगा कि आपके बैंक में कौन से अकाउंट में लिंक है, फिर आपके अकाउंट्स का डिटेल यहाँ पर आ जाएगा। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखोगे लिख के आ जाएगा रीसेट पिन, ठीक है। तो अभी मेरे पास यहाँ पे इस तरीके से आ रहा है, आपके पास हो सकता है कि कुछ इस तरीके से आ जाए ये वाला पेज, ठीक है। सेट पिन करके आए आपको और उसके ऊपर जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके पास ये वाला पेज आ सकता है, ठीक है। तो अब दोस्तों यहाँ पर आपको अपने डेबिट कार्ड यानी एटीएम कार्ड का डिटेल आपको डालना पड़ता है, ठीक है। तो कैसे आपको डालना है ये भी आपको मैं यहाँ पर बता देता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो ये मेरा यहाँ पर एटीएम कार्ड है, जैसे कि आप देखोगे ये डेबिट कार्ड है, इसमें जो लास्ट के छः डिजिट हैं ये आपको यहाँ पे डालने पड़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो छः डिजिट कुछ इस तरीके से डालने हैं, ये जैसे मैंने यहाँ पे डाला और उसके बाद यहाँ पर ये वाला जो हमारा है फाइव सिक्स सेवन एट ये हमने डाल दिया इस तरीके से। और फिर दोस्तों यहाँ पर आपको डालना है आपका कार्ड एक्सपायर कब होगा, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए हम देखते हैं कि हमारा जो कार्ड है वो कब एक्सपायर हो रहा है। तो यहाँ पर आप देखते हो इसमें लिखा हुआ है जीरो जीरो, ठीक है। तो ये जो एक्सपायरी है वो जीरो जीरो है। आपके केस में यहाँ पर महीना और साल होगा, जैसे कि यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। महीने में जैसे यहाँ पर जीरो पॉइंट चार हुआ तो ये सॉरी जीरो चार हुआ तो ये हुआ अप्रैल, ठीक है। और अगर यहाँ पर ग्यारह लिखा हुआ है तो ये दोस्तों आपका नवंबर हो गया, ठीक है। इस तरीके से आपके कार्ड में लिखा होगा, ठीक है। तो वहाँ से देख करके आपको डालना है और फिर लास्ट में जो आपका साल होता है वो आपको डालना है, जैसे यहाँ पर छब्बीस है या पच्चीस है जो भी है वो आपको डाल देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको प्रोसीड पे क्लिक करना होगा। तो इस तरीके से आपको अपने एटीएम कार्ड का डिटेल डालना और दोस्तों जो आप डिटेल यहाँ पे डालोगे एटीएम कार्ड का, वो एटीएम कार्ड दोस्तों एक्टिवेट होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपने अभी तक उससे एक बार भी ट्रांजेक्शन नहीं किया और आप उसका डिटेल डाल रहे हो। तो दोस्तों कम से कम उससे एक बार ट्रांजेक्शन होना चाहिए, चाहे वो ऑनलाइन हो या फिर आप यहाँ पर ऑफलाइन जो एटीएम मशीन से आप ट्रांजेक्शन करो, ठीक है। वो एटीएम कार्ड एक्टिवेट होना चाहिए और चलते हुए कंडीशन में होना चाहिए, ब्लॉक नहीं होना चाहिए। बस आपको उस एटीएम कार्ड का आपको यहाँ पे डिटेल डालना होगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर अब मैं सही से अपने इस अकाउंट का जो एटीएम कार्ड है उसका सही डिटेल डाल देता हूँ डेबिट कार्ड का।
जैसे कि यहाँ पर अभी मैंने सही डिटेल डाल दी, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर प्रोसीड पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड पे क्लिक करते हो फिर आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाता है, वो ओटीपी आपको यहाँ पे डाल देना है कुछ इस तरीके से। जैसे कि यहाँ पर मैंने ओटीपी डाला, फिर दोस्तों यहाँ पे राइट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। फिर दोस्तों यहाँ पर आपको फोर डिजिट का अपना upi pin set करना होता है। यहाँ पर दोस्तों मेरे केस में फोर डिजिट आ रहा है, आपके केस में हो सकता है यहाँ पे सिक्स डिजिट का आ जाए, ठीक है। तो आप यहाँ पर अगर फोर डिजिट का आता है तो आपको यहाँ पे चार डिजिट में आपको नंबर डालने होंगे और दोस्तों यहाँ पे जो नंबर डालोगे ये आपको याद रखना होगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर मैं फटाफट से डाल देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने एक बार अपना जो फोर डिजिट upi pin डाला, उसके बाद सही वाले निशान पे क्लिक किया तो दोस्तों मेरे सामने दोबारा यहाँ पे डालने के लिए बोला गया और दोस्तों यहाँ पर मैंने दोबारा डाला और एक डिजिट मैंने छोड़ा, जैसे यहाँ पर एक डिजिट ये डाल देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सो पे क्लिक करके आप देख सकते हो कि आपने कौन सा डाल रखा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो राइट वाला ऑप्शन मिलता है इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे दोस्तों और उसके बाद यहाँ पर जो आपका upi pin है वो सेट हो जाएगा। अगर आपका एटीएम कार्ड का डिटेल सही हुआ और आपका एटीएम कार्ड जो कि चलते हुए कंडीशन में होगा, तो अगर आपका एटीएम कार्ड ब्लॉक नहीं होगा तो। तो दोस्तों अगर और ये जो एटीएम कार्ड आपने जो डिटेल डाला था वो इसी बैंक से लिंक होना चाहिए जो आपने भी यहाँ पे सिलेक्ट किया था। उसके बाद यहाँ पर जैसे आपने देखा होगा नोटिफिकेशन आया था, यहाँ पर एक पॉपअप आया था जिसमें लिख के आ चुका था upi pin है वो सेट हो चुका है। और दोस्तों उसके बाद चलिए हम यहाँ पे डन करते हैं। डन करने के बाद दोस्तों यहाँ से मैं कट करता हूँ इसको और दोस्तों यहाँ पर चेक बैलेंस पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पर बैलेंस चेक करके आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर जो मेरा upi pin है वो सेट हुआ है या फिर नहीं। तो यहाँ पर जैसे मैं लास्ट डिजिट डाला उसके बाद यहाँ पर सही वाले निशान पे मैंने क्लिक किया तो दोस्तों आप यहाँ पर देखोगे तो अभी जो मेरा upi pin है वो सेट हो चुका है और यहाँ पर मेरे अकाउंट का बैलेंस भी दिखा रहा है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप यहाँ पर अपना इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो जो कि आपका phonepe में upi pin नहीं सेट हो रहा था। तो सो फ्रेंड्स अगर आपका प्रॉब्लम अभी भी सही नहीं हुआ है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।